दोस्तों स्वागत थे आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों मिठाई बाटने के लिए हो जाओ तैयार क्यूंकि अब भगवान शनिदेव के आशिर्वाद से 12 राशियों में से इन राशिवालों को आने वाले अगले 7 दिन में मिलने वाली है बहुत बड़ी खुश खबरी ये राशिवाले होंगे धन से माला माल ये राशिवाले होंगे करोड़ पती आपको बता दे भगवान शनिदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशिवालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गये हैं जिससे अब इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट स्वयम भगवान शनीदेव दूर करने वाले हैं और अब इन राशी वालों के जीवन में आने वाले हैं भगवान शनीदेव के अपार से अपार खुशियां ही खुशियां जिससे अब इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा भगवान शनीदेव की आशीरवाद से मिलने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां जिससे अब इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा ये भागिशाली राशियां कौन कौन सी है जिनको भगवान शनीदेव के आशिरवाद से आने वाले अगले साथ दिनों में ही बहुत बड़ी खुशकब्रियां प्राप्त होने वाली है ये राशिवाले धन से माला माल होने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको उनी राशियों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्योंकि ये वीडियो इन राशी वालों के लिए बहुती मैत्वपूर्ण रहने वाला है दोस्तों वीडियो अब शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनीदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जै शनीदेव अविश्य लिखें जिसे भगवान शनीदेव का आशिरवात आपको सीधे प्राप्त हो सके जी हाँ दोस्तों बात करते हैं उन खुशनसीब और भागिशाली राश्यों के बारे में जिनको अब भगवान शनिदेव के आशिरवात से आने वाले अगले साथ दिनों में मिलने वाली है बहुत बड़ी खुश खबरी ये राशी वाले होंगे धन से माला माल ये राशी वाले होंगे करोड़ पती चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदु दरह में काफी सारे देवी देवताओं की मान्यता है आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम शनिदेव का भी आता है भगवान शनिदेव सरोच न्याय दीशे और भगवान शनिदेव अनुचित कारे करने वालों को समय पर दंड भी देते हैं शनिदेव सूर्य पुत्र और करम फल के दाता माने जाते हैं और आपको बता दे कि मोक्ष को प्रधान करने वाले एक मात्र भगवान शनीदेव ही हैं। शनीदेव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर गबराहट होती हैं। लेकिन सच बात तो यह है कि भगवान शनीदेव प्रकृती में संतुलन बना कर रखते हैं। और यह सभी प्राणी के साथ उचित ज्याय करते हैं। शनीदेव की कृपा से इनसान पर हो जाती है उस पर कोई भी परिशानी नहीं आती। जो लोग गलत काम करते हैं, पाप करते हैं, दूसरों को नुकसान पहुचाते हैं, भगवान शनीदेव उन्हें धंड देते हैं। आपको बता दे कि अब भगवान शनीदेव की कृपा 12 राशियों में से कुछ राशियों पर होने वाली है। जी हाँ दोस्तों उन राशिवालों पर भगवान शनीदेव बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं, अब इन राशिवालों के जीवन में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं रहेगी। आपको बता दे कि भगवान शनीदेव अब इन राशिवालों पर अपनी अत्यदिक कृपा बरसाने वाले हैं। अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली हैं, जिससे इन राशिवालों का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों इन खुशनसीब और भागिशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, उन खुशनसीब और भागिशाली राशियों पर भगवान शनीदेव की कृपा होने वाली है। जिसे इन्हें धनलाव प्राप्ति होने की संभावना है। आपको बता दे इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यावसाय में व्रिदी होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद्वी तरक्की मिलेगी। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाते हैं या प्रियापार में ज्यादा मुणाफा होने की संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कारियों को सफलता पूर्वक पूरा करेंगे। भगवान शनिदेर की विशेश कृपा मकर राशी वालों आपके उपर बन रही हैं जिससे आपके जीवन के सभी दुख, दर्द, कष मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली हैं अपार खुशियां ही खुशियां जिससे मकर राशी वालों आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों अब जो अगली राशी है वो राशी है मेश राशी। मेश राशी वालों को बता दे कि भगवान शनिदे मेश राशिवालों जिसकी वज़े से ही समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी और आपको बता दे कि भगवान शनी देव की क्रिपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़एंगे। आपको बता दे जो भी आपके रुखे हुए काम थे वो सब अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दे कि जो भी कार्य आप शुरू करना चाहते हैं उस कार्य में आपको सफलता जी हाँ दोस्तों भगवान शनिदेर के आशिर्वात से साधनों में व्रिदी होगी, भगवान शनिदेर के आशिर्वात से आपको धनलाब प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, मेश राशी वालों आपके घर परिवार में खुश्नमा माहोल रहेगा, साथ ही आपके कारोबार में व्रिदी होगी, सामाजिक शेत्रों में सफलता प्राप्त होगी, अचानक से धनलाब प्राप्ति की आपके लिए संभावना बन रही है, साथी साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं, तो ये योजना आपकी पूर्णत पक्ष में है, समय का आप भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दे, जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो राशी है विरिशव राशी, बता दे कि अब भगवान शनिदेव के आशिरवात से आपको बहुत कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं, दोस्तों आपके द्वारा की गही मेहनत का अब आपको फायदा प्राप्त होगा, आपको बता दे कि भगवान शनिदेव की क्रिपास से आपकी आर्थिक सित्ती पहले से बहतर होगी, आपके रुके उपे कार्य अब सफलता पूर्वक बनेंगे, दोस्तों के साथ मेल जोल बड़ेगा, साथी साथ इस राशी के लोगों को अनेक प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है, व्रिशप राशी वाले लोगों को परिवार और जीवन साथी का पूरा सयोग प्राप् आपकी मदुर्वानी की वज़े से आपके सभी कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे। आपके उपर बन रही है। आप दिन दुगनी और राद चोगनी तरकी करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आप अपनी सफलताओं की अब जंडे घार देंगे जिससे दुनिया आपका जलवा देखेगी। कहना गलत नहीं होगा भगवान शनीदेव के आशिरवाद से अब आपके लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो राशी अगली राशी आती है वो राशी है कन्या राशी। कन्या राशी वालों को बता दे कि भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके ऊपर बनी हुई है। साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफ़ा होगा। प्रेम सम्मंद मजबूत होंगे। साथी साथ आपकी सभी कारिय सफलता पूर्वक पूरे हो जाएंगे। साथी साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो ये योजना भी उनकी अविश्य सफल होगी। भगवान शनीदेव आपके उपर क्रिपाद रिष्टी बनाए होए हैं। आपकी समस्त मनो कामनाएं पूरी होगी। और भगवान शनीदेव की क्रिपा से अब आपके जीवन में अनीक प्रकार के लाब, धनलाब और सफलता की प्राप्ती होने वाली है। जिससे कन्या राशी वालों आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो राशी है सिंग राशी। दोस्तों सिंग राशी वालों को बता दे कि भगवान शनी देव की क्रिपा से ही आपके लिए समय अब बहुत ही बहतरीन होने वाला है। आपको बता दे आपको ना केवल मान समान मिलेगा बलकि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिसे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ साथ वेतनविधी के भी पूरे योग हैं। आपको बता दे कि भगवान चनी देव की कृपा से अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। और आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी। इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुश्यों का माहूल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा जिससे घर परिवार में खुश्यां ही खुश्यां होगी। दोस्तों आपको बता दे भगवान शनीदेव की कृपा से सिंग राशी वालू अब आपके जीवन में आपको अपार खुश्यों की प्राप्ति होगी। जिससे आपका जीवन बदल जाएगा कहना गलत नहीं होगा सिंग राशी वालू भगवान चनी देव का अशिरवाद अब इस समय आपके लिए पूर्णत पक्ष में है जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है धनू राशी धनू राशी वालू को बता दे कि भगवान चनी देव की कृपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं जी हाँ दोस्तों आपको बता दे आपकी मेहनत का अब आपको फल मिलने वाला है आपको बता दे जो आपने मेनट की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिससे आपकी खुश्यों का टिकाना नहीं रहेगा आपको बता दे आपके रुके हुए कारे भगवान शनी देव के आशीरवात से अब समय पर पूरे होंगे आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा आपको बता दे कि आप लोगों के ऊपर भगवान शनीदेव की असीन क्रिपा बनी हुई है और भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपकी धन समंदित सभी समस्याएं, मुश्किले सब दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राक्ति के अनेक अवसर प्राप्त होंगे धन में खुब विधी होगी और अनेक प्राका के लाब, धन लाब और बड़ी बड़ी सफलता में अब आपको प्राप्त होने वाली है आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर विशेश रूप से बन रही है साथी साथ आपको बता दे जो लोग नौकरी क करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ साथ वेतन विधी के भी योग हैं, आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से धनुर राशी वाले आपके जीवन की समस्त परिशानियों का अब अंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है, अपार खुश का भंडार आने वाला है जी हां दोस्तों भगवान शनीदेव आपके उपर बहुत प्रसंद है आपके जीवन में अब आपको बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जी हां दोस्तों आपको बता दे कुम्ब राशी वालों अपनी आपने जो भी मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है साथ ही साथ जो भी आपके रुकेवे कार्य है वे सब सफलता पूर्वक पूर्ण होंगे और साथ साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब मिलेगा उनका व्यापार दिन आपके उपर बेहत प्रसन होने वाले हैं। कुम्ब राशी वालों आप अपने जीवन में एक नई खुशी का एसास करेंगे। आपको आने वाले समय में अब आई और नौकरी में पधोनती मिलेगी। प्यापार में अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक सिती मजबूत होगी। सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शान्तिव आनंद का वातावरन रहेगा। आपको कोई बड़ी खुशकबरी मिल सकती है। भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे। वियवसाय में अचानक लाब होगा और आकस्मक धनलाब प्राप्ती भी आपके लिए अनेकों योग बना रही है। भगवान शनीदेव की क्रिपा से ही मितुन राशी वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुश्यों की प्राप्ती होने वाली है। जिससे आपके जीवन में होंगी खुशियां ही खुशियां, साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना इनकी अविश्य ही सफल होने वाली है, संतान प्राप्ति का भी सुख मितुन राशी वालों अब आपको मिलने वाला है जिसे घर परिवार में होंगी खुशियां ही खुशियां, कहना गलत नहीं होगा मितुन राशी वालों, भगवान शनीदेव के आशिरवात से अब समय आपके लिए पुर्णता पक्ष्य में रहने वाला है, समय का भरपूर लाव उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें, जी हाँ दोस्तों, ये खुश नसीब और भागिशाली राशियां जिनको भगवान शनीदेव के आशिरवात से अब अपार खुश्यों की प्राक्ति होने वाली है, इन राशी वालों के जीवन में होगी, अब खुशियां ही खुशियां शनी देव के आशिरवाद से इन राशी वालों को अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों भगवान शनी देव का अशिरवात आपको प्राप्त हो सचे दिल से कमेंट बोक्स में जै शनी देव अविश्य लिखे वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा शेर करें जै शनी देव प्रस्तों